गुड आफ्टरनून आप सभी को। वेलकम है आप सभी का fillerform पे। मैं रितु, आपकी CDP टीचर, और आज हम नए टॉपिक पे पढ़ेंगे, तो सब लोग जल्दी जल्दी मेरे साथ ज्वाइन होते जाइए ताकि हम आज की क्लास आगे स्टार्ट कर सके। सभी लोग जल्दी जल्दी मेरे साथ ज्वाइन होते जाइए, आज की क्लास स्टार्ट करनी है हमें। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है fillerform पे। यहाँ पे जो आप हमारी फर्स्ट पेज देख रहे हैं, ये आपकी ctet की क्लासेस हैं जो हमारी स्टार्ट हो चुकी हैं, और सभी लोग जल्दी जल्दी हमारे साथ इसमें ज्वाइन हुए। जो लोग अभी तक नहीं चैनल से हमारे जुड़े हैं, fillerform पे आके जुड़िए और इन क्लासेस में आके अपना सब्जेक्ट, जो भी आप सब्जेक्ट की तैयारी कर रहे हैं उसको क्लियर करिए। नेक्स्ट जो हम चलते हैं, हमारी ctet और एचटेट की जो बैच है वो स्टार्ट हो चुकी है 2022 के लिए, और ये सारे हमारे टीम मेंबर हैं जो आपके लिए लगे हुए हैं आपके सब्जेक्ट की तैयारी करने के लिए। और मेरी जो क्लासेस होती हैं ये थ्री पी एम पे होती है, CDP की क्लासेस। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम ctet जो हमारा exam हो रहा है 2022 और 23 के फर्स्ट और सेकंड पेपर दोनों के लिए तैयारी हो रही है यहाँ पर। और अगर आपने क्लासेस को पूरा ज्वाइन करते हैं, अच्छे से लेते हैं, हर एक टॉपिक को अच्छे से देखते हैं, तैयार करते हैं, तो आपका नंबर कहीं नहीं जाएगा, आप उसमें एडजस्ट हो जाएँगे, आप उसमें सफलता जरूर प्राप्त करेंगे। तो आगे बात करते हैं जो कल हमने पढ़ा था उस टॉपिक से हम आगे बढ़ते हैं। हम इस समय जो हमारा टॉपिक चल रहा था, हमने अधिगम को पढ़ा कि अधिगम क्या है, कितने प्रकार के होते हैं, उसकी विशेषताओं को पढ़ा। कल हमने पढ़ा था थॉर्नडाइक जी को, जो आपके सहचार या व्यवहारवाद में आते हैं, उनको हमने पढ़ा था। उन्हीं में आज हम पढ़ेंगे आपके पावलोव जी को और स्किनर जी को, जो व्यवहारवाद से हमारे जुड़े हुए हैं। आज हम उनको डिटेल में पढ़ेंगे। दूसरा जो हमारा सिद्धांत दिया गया था, क्षेत्र सिद्धांत, यानी अंतर्दृष्टि या सूझ का सिद्धांत, ये जो मेन डेवलप किया था ये कोहलर जी ने किया था कि व्यक्ति जो सोचता है वो अपनी सूझ और अंतर्दृष्टि के द्वारा किसी समस्या का समाधान करता है, वो अपनी सूझ के द्वारा समस्या को हल करता है। और यहाँ पर व्यवहारवाद का था कि व्यक्ति को हर क्रिया के बदले में अगर पुनर्बलन मिलता है, उस कार्य को करने से उसे संतोष मिलता है, तो उस कार्य को बार-बार करेगा।
ठीक है, तो थॉर्नडाइक का जो नियम कल हमने पढ़ा था, उनका मेन सीखने का जो हमने पढ़ा था, अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम और प्रभाव का नियम, उसके बेसिस पे उन्होंने बताया कि बच्चे को हम कैसे किसी क्रिया को बार बार करा सकते हैं, अच्छी आदतों को बना सकते हैं और इसका लर्निंग में जाके बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ा था। इसीलिए थॉर्नडाइक जी को शिक्षा के क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान था और इन्हें शिक्षा के क्षेत्र को विकसित करने का कह सकते हैं फंडामेंटल जो रखा था वो थॉर्नडाइक जी ने रखा था। तो आज हम इसको आगे बढ़ाते हुए व्यवहारवाद में जो नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं वो आज पावलोव जी को पढ़ेंगे। ठीक है, आईपी पावलोव यानी पावलोव का शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत। इस सिद्धांत को प्राचीन अनुबंधन सिद्धांत भी कहा जाता है। तो आज हम सबसे पहले पावलोव जी की थ्योरी को पढ़ेंगे और उसके बारे में जानेंगे कि इन्होंने क्या कहा था। ठीक है, तो इवान पावलोव जी जो थे ये एक रूसी शास्त्री थे। ठीक है, अधिगम जो हमने बताया कि अधिगम क्या है, जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, यानी अधिगम का अर्थ होता है सीखना, जो हम अपने वातावरण में अपने व्यवहार जो सीखते हैं उससे हमारे व्यवहार में परिवर्तन होता है, जो हमने आपको इस टॉपिक को अधिगम के सिद्धांत में करा दिया था। अब पढ़ते हैं इवान पावलोव जी को, जो कि इनका जो था 26 सितंबर 1849 और जो इनका मृत्यु था 27 फरवरी यानी 27 फरवरी 1936। और ये क्या थे, रशियन थे, ये साइकोलॉजिस्ट नहीं कहेंगे, ये एक तरह से फिजिशियन थे, बट इनका जो एक्सपेरिमेंट हुआ वो जाके साइकोलॉजी के क्षेत्र में उनका बहुत बड़ा योगदान हो गया, इसलिए इनको माना जाता है। ठीक है, और इनके इसी प्रयोग के आधार पे इनको नोबेल प्राइज मिला और ये नोबेल प्राइज इनको 1904 में मिला था। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं, इनके सिद्धांत के बारे में करते हैं। ये क्या थे, रूसी फिजियोलॉजिस्ट थे इवान पावलोव। हाँ, इनके द्वारा शास्त्रीय कंडीशन एक प्रकार का स्वचालित क्रिया होती है, यानी एक जो उद्दीपक होता है उसके प्रति जो हमारी प्रतिक्रिया होती है वो करती उस उस उद्दीपक को देख के जो क्रिया हमारे अंदर होती है वो हमारा कहलाता है क्लासिकल कंडीशनिंग, यानी प्राचीन अनुबंधन सिद्धांत। अब हम जानते हैं क्लासिकल कंडीशनिंग के क्या होता है, कि क्लासिकल कंडीशनिंग इसे क्यों कहा जाता है। क्लासिकल इसलिए कहा जाता है, क्लासिकल का अर्थ होता है कि प्राचीन, ठीक है, यानी जो बहुत प्राचीन है और अभी भी इसको बहुत ज़्यादा तक वैलिड माना जाता है, इसलिए इवान पावलोव को one of the most oldest theory माना जाता है साइकोलॉजी के लिए। और इनका जो ये प्रयोग एक्सपेरिमेंट हुआ वो शिक्षा के क्षेत्र में, मनोविज्ञान के क्षेत्र में चल के आगे बहुत इफेक्टिव हुआ, इसलिए इनकी थ्योरी को हम पढ़ते हैं।
चलिए, गुड आफ्टरनून प्रिया जी। आगे बढ़ते हैं, पावलोव जी के सिद्धांत के बारे में डिटेल में चर्चा करते हैं। जो इन्होंने क्लासिकल हुआ कि शास्त्रीय शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत या प्राचीन अनुबंधन सिद्धांत बोलते हैं। तो प्राचीन कंडीशनिंग, जब दो चीजें आपस में जुड़ जाती हैं और किसी क्रिया को करने में हेल्प करती हैं तो वो, और वो उसके द्वारा लर्निंग होती है, तो वो हमारा होता है अनुबंधन। यानी किसी दो चीजों के जुड़ने के द्वारा क्रिया का होना होता है अनुबंधन। ठीक है, इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू पे हम समझेंगे कि जब आप कभी आ, हम लोगों के साथ भी होता है, बहुत लोगों के साथ भी होता है, है ना। तो आ, पार्क में कभी हैं, बहुत अच्छा मौसम है, पार्क में गए और अपना सबसे फेवरेट सॉन्ग सुन रहा सुन रहे हैं, तो वो सॉन्ग हमें बहुत अच्छा महसूस करा रहा है, उस चीज़ को हमने सुन लिया, उस बात को बीते हुए बहुत समय हो गया और आप कभी अचानक से किसी बस में या अपनी गाड़ी में बैठ रहे हैं या कहीं जा रहे हैं और आपके सामने वही वाला गाना जो आपका बहुत पसंदीदा गाना है, जो आप उस पार्क में सुन रहे थे, वो बजने लगता है। तो वो जब बजने लगता है तो आपको वो पूरा पार्क का सीन याद आ जाता है, यानी वो उस सिचुएशन को इस सिचुएशन में उस गाने ने जोड़ दिया। ये हमारा होता है अनुबंधन। क्या पूछ रही है तमन्ना जी? CDP का कॉन्सेप्ट समझ नहीं आता, कहाँ से स्टार्ट करने? एक्चुअली मेरी जो क्लासेस है ना, ये आपकी ट्वेंटी नाइन अगस्त से स्टार्ट हो चुकी हैं और मैंने बहुत सारे टॉपिक करा दिए हैं। और अगर आपने पूरा मेरा क्लास नहीं देखा है तो हमारा टेलीग्राम चैनल है fillerform का, उसमें ज्वाइन हो जाइए और वहाँ पे मेरी सारी पुरानी जो वीडियो जो अभी तक आ चुकी हैं वो सब वहाँ पे आपको मिलेंगे। तो आप शुरू से जब कॉन्सेप्ट समझ लेंगे तो आपके लिए समझना मुश्किल नहीं होगा, आप अच्छे से समझ लेंगे। ठीक है, चलिए बात करते हैं हम आगे कि दो चीजों को जुड़ जुड़ जाने से जो हेल्प मिलता है लर्निंग में, वो हमारा होता है अनुबंधन। और यहाँ पे जो मैंने एग्जाम्पल दिया, यानी वो पार्क, सुंदर सा पार्क, उसको गाने के माध्यम से जोड़ता है और जब फिर वो गाना कभी बजता है तो आपके दिमाग में वो पार्क का चित्र पूरी तरह से फिर से दिखने लगता है, आप उसको इमेज करने लगते हैं, यानी यहाँ पे आपका अनुबंधन हो गया। ठीक है, इसी तरह इन्होंने अपनी थ्योरी में बताया कि जब दो चीजों को इस तरह से प्रस्तुत किया जाए कि दोनों का जो टाइम गैप है, जो समय का अंतराल है, वो बहुत कम है, तो एक समय ऐसा आता है जो स्वाभाविक क्रिया हम उस स्वाभाविक उद्दीपक के प्रति करते हैं, वही क्रिया हम उस अस्वाभाविक उद्दीपक जो हमारा न्यूट्रल यानी कंडीशनल स्टिमुलस होता है उसके उसके ऊपर हम प्रतिक्रिया करने लगते हैं। तो इसको हम आगे और अच्छी तरीके से समझेंगे इनके प्रयोग द्वारा जो इन्होंने अपने डॉग पे डॉग पे किया था और इसी प्रयोग से ये बहुत ज़्यादा फ़ेमस हो गए थे। इन्होंने एक्चुअली उस डॉग के पाचन तंत्र पे काम किया था और उस पाचन तंत्र को समझने के लिए कि उसका क्या रिस्पॉन्स है उस पर किया था, लेकिन इसको रिलेट कर दिया गया एजुकेशन से, इसलिए एजुकेशन में भी इसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू हो गई, यानी मनोविज्ञान से इसको जोड़ दिया गया, जो आगे चल के बहुत ज़्यादा इनका जो एक्सपेरिमेंट था वो फ़ेमस हुआ। तो उसके बारे में हम पढ़ते हैं। ये जो सिचुएशन होती है हमारी बिफोर कंडीशनिंग, यानी जबकि अनुबंधन नहीं हुआ है। कुछ क्रियाएँ हम लोगों में ऐसी होती हैं कि स्वाभाविक होती हैं उस उद्दीपक के प्रति। उद्दीपक क्या होता है, हमें किसी क्रिया को करने के लिए उत्तेजित करता है, यानी उस उद्दीपक को देख के हमारे अंदर क्रिया होना एक स्वाभाविक प्रतिक्रिया है कि हम उस उद्दीपक को देख के प्रतिक्रिया कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे इन्होंने डॉग को लिया था, उसको ऑपरेशन के द्वारा उसके जो पाचन तंत्र है उसमें एक ट्यूब फिक्स कर दिया था। उसमें उन्होंने लार की मात्रा जो उसके होती है ना उसको काउंट करने देखने के लिए कि ये कैसे होता है, उसको डाइजेशन को देखने के लिए ऑपरेशन करके उस कुत्ते पे एक्सपेरिमेंट किया था। यहाँ जो मैं आपको बता रही हूँ कि ये कंडीशनिंग हुई कैसे थी उसको बताते हैं। जैसे भोजन, ये क्या होता है, फ़ूड को उन्होंने स्टिमुलस के रूप में लिया। भोजन को देख के अगर कुत्ता भूखा है तो उसे क्या होगा, उसे लार का स्राव हुआ, नहीं वो भूख की उसे अनुभूति थी और उसके सामने भोजन आ गया तो उसको देख के उसका लार गिरना एक स्वाभाविक अनुक्रिया है। यानी यहाँ पे जो हुआ ये कंडीशन से पहले कंडीशनिंग नहीं हुई है, उससे पहले की स्थिति ये है कि भोजन को देखकर कुत्ते के मुँह में लार आना ये स्वाभाविक अनुक्रिया है। लेकिन ऐसा कुत्ते के साथ नहीं, हम लोग के साथ भी होता है कि हम लोग को भूख बहुत लगी होती है, उस समय जब खाने का सुगंध आता है तो हमारे मुँह में पानी आ जाता है या हमारा कोई फेवरेट चीज बनता दिखता है, कुछ भी होता है, तो ये कुछ होती है हमारी स्वाभाविक क्रियाएँ कि इसको देख के ये, ये उद्दीपक हमें फोर्स कर देता है कि हमको वो प्रतिक्रिया करनी है। ये इन्होंने लिया न्यूट्रल स्टिमुलस, यानी कि सीटी या उन्होंने बेल लिया था अपने उसमें एक्सपेरिमेंट में। तो जब अभी कंडीशनिंग नहीं हुई तो बेल बजाने का उसके ऊपर कोई रिस्पॉन्स नहीं हो रहा था डॉग के ऊपर कि बेल बजती है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बट इसको इन्होंने जब कंडीशनिंग कराई, ड्यूरिंग द कंडीशनिंग इन्होंने भोजन देने से कुछ सेकंड पहले ही क्या किया, सीटी बजाई, उन्होंने एक बेल बजाई और बेल बजा के तुरंत डॉग को खाना दिया। तो खाना को देखते ही जो कुत्ते का लार का स्राव होने लगा। तो लार का स्राव जब होने लगा और ये प्रयोग उन्होंने कई बार कई हफ्तों तक चलाया। तो एक स्थिति ऐसी आई कि कुत्ते का जो प्रतिक्रिया थी लार गिरना, वो सीटी या बेल बजने, विसिल बजने पे ही होने लगता था। उसे पता चल जाता था कि बेल बजी मतलब कि खाना आने वाला है।
ये आ, हो गया इसका आफ्टर कंडीशनिंग। ये था ड्यूरिंग कंडीशनिंग, जब तक उन्होंने ये प्रयोग किया कई हफ्तक हफ्तों तक किया कि भोजन को सीटी के साथ दिया। फिर कुछ समय बाद ऐसी स्थिति आई कि सीटी बजते ही कुत्ते को लार का स्राव होने लगा, उसे पता चलने लगा कि अब मुझे भोजन मिलने वाला है। वो जो भोजन के प्रति पहले प्रतिक्रिया करता था वो अब वो सीटी के प्रति ही प्रतिक्रिया करने लगता है। ये होता है आफ्टर कंडीशनिंग, यानी कि यहाँ पे तो जो हमारा उद्दीपक था ये दोनों जुड़ गए इन दोनों से, और कुत्ते का जो भोजन के प्रति प्रतिक्रिया थी वो सीटी बजने पर ही होने लगी, यानी उन दोनों का जोड़ जो स्टिमुलस था दोनों साथ में संबंधित हो गए और जो प्रतिक्रिया होने लगी वो क्या कि कुत्ते का लार आने लगा मुँह से, वो लार का स्राव करने लगा। तो यहाँ पर दोनों चीजें जो थी वो रिलेट हो गई एक दूसरे से आफ्टर कंडीशनिंग। चलिए फिर इसके जो कुछ पॉइंट थे उन्होंने यही चीज लिया था कि अनकंडीशनिंग स्टिमुलस यानी यूएस करते हैं, आगे मैं बताती हूँ आपको। ये हो गया अनकंडीशनिंग स्टिमुलस में उन्होंने क्या लिया था, फूड को लिया था, और इसके जगह पे उन्होंने क्या लिया था, बेल को लिया था, ठीक है, यहाँ पर फूड लिया था और ये था हमारा आ, आपका बेल था। फिर कंडीशनिंग स्टिमुलस जो बेल था वो था। फिर अनकंडीशनिंग रिस्पॉन्स जो भोजन को देख के हो रही थी, उसकी स्वाभाविक उनके भोजन उसके सामने रहता था तो वो भोजन की प्रतिक्रिया करता था। ये हो गया हमारा कंडीशनिंग रिस्पॉन्स, यानी कि वो सीटी की आवाज पर ही लार का स्राव करने लगा। पहले जो वो प्रतिक्रिया करता था इसके और इसके बीच में करता था, फिर बाद में वो जो घंटी बजती थी बीच में वो उस इस इसके इस पर होने लगा, यानी कि घंटी बजने के ही जैसे घंटी बजती थी उसका जो रिस्पॉन्स भोजन के प्रति होता था पहले जब घंटी नहीं बजती थी वो अब घंटी बजने पर होने लगी थी, यानी वो प्रतिक्रिया जो होती है वो साथ में कोरिलेट हो गई। यानी कि जब भोजन उसे मिल रहा था बिना बेल बजाए तो वो लार का स्राव कर रहा था, लेकिन जब भोजन के साथ उस बेल को जोड़ दिया गया तो जब ये कई हफ्तों तक दोहराया गया तो जो बेल थी उसके साथ उसका संबंध जुड़ गया, यानी जो वो पहले स्वाभाविक भोजन के साथ प्रतिक्रिया करता था अब वो बेल बजने पर ही करने लगा। इसके बेसिस पे उन्होंने कुछ प्रिंसिपल्स की प्रिंसिपल्स दिए, इसको हम समझते हैं कि एक्विजिशन यानी कि अर्जन यानी ज्ञान की प्राप्ति यानी ज्ञान का अर्जन जो उसने सीख लिया है। फर्स्ट उन्होंने जब अपना एक्सपेरिमेंट किया, एक टाइम शेड्यूल बनाया आ, कुत्ते को भोजन देने के लिए, तो उन्होंने सिक्स ए एम से लेकर शाम तक हर दो दो घंटे के अंतराल पे कुत्ते को भोजन दिया, घंटी बजाया भोजन दिया, घंटी बजाया भोजन दिया। इससे उसने कुत्ते ने क्या सीख लिया कि घंटी बजने पर हमें भोजन मिलता है, उस कुत्ते ने ये चीज सीख लिया। ये होता है अर्जन, यानी कि उसने एक क्रिया को सीख लिया। फिर हम पढ़ते हैं एक्विजिशन, ठीक है।
एक्स मतलब आगे इसको चलते हैं, इसको प्राप्ति बोलते हैं, ठीक है। फिर आगे हम पढ़ते हैं एक्विजिशन, ठीक है। एक्विजिशन क्या था, एक्स सॉरी आपका ये एक्सटिनेशन, ठीक है। इसमें क्या करना था, उसको जो कुत्ता जो प्रयोग हो रहा था उसमें ये पहले इसको समझते हैं जर्नलाइजेशन। फिर उन्होंने इस, ये जो क्रिया हुई थी पहले यहाँ से स्टार्ट हुई थी, फिर उसके बाद उन्होंने ये क्रिया करी थी, उसके बाद ये, फिर इसके बाद ये, यानी कि विलोपन हो, इसका अर्थ होता है कि विलोप करना क्रिया का, ठीक है। तो पहले जब उन्होंने देखा कि घंटी बजने पे कुत्ते ने समझ लिया कि उसे भोजन मिल रहा है, फिर उन्होंने जनरलाइजेशन यानी सामान्यकरण, उन्होंने कई तरह के बेल्स लाए और हर तरह की बेल बजाने पर उसने कुत्ते को भोजन देना स्टार्ट किया। यानी छह बजे जब बेल बजती थी तब भोजन देते थे, आठ बजे बेल बजती थी दूसरी वाली बेल बजाते थे तब भोजन देते थे, दस बजे तीसरी बेल बजाते थे तब भोजन देते थे। यानी हर एक टाइमिंग पे उन्होंने अलग अलग बेल बजाने लगी। फिर बाद में उन्होंने ये प्रयोग कई हफ्तों तक दोहराया। उसके बाद उन्होंने देखा कि कुत्ता किसी भी आवाज पे वो लार का स्राव करने लग रहा है, यानी वो हर आवाज पर सामान्यकरण कर रहा है कि मुझे भोजन मिलेगा। तेज दरवाजा खटकने पर भी उसका लार का स्राव होने लगता था, सीढ़ियों की तेज आवाज पर भी उसका लार का स्राव होने लगता था। तब उन्होंने समझा कि ये तो जो क्रिया हो रही है यानी ये सभी प्रति सामान्य हो जा रही है, हर एक आवाज पे इसका रिस्पॉन्स हो रहा है। फिर उन्होंने जो बेल्स लाया था उसके आधार पे इन्होंने डिस्क्रिमिनेशन यानी विभेदन करना सिखाया डॉग को, यानी कि जो एक बेल जो उन्होंने चार पांच बेल लाई थी उसमें से कुछ बेल को फिक्स कर लिया, एक बेल बजाया उस पर भोजन नहीं दिया, एक जो बेल उन्होंने फिक्स कर ली थी कि मुझे इसी बेल के रिंग पर इसको बजाऊंगा, इसी पे भोजन देना है, तो उन्होंने जो पहली बेल बजाई उस पर भोजन नहीं दिया, दूसरी बेल बजाई उस पर भोजन दिया, तीसरी बेल बजाई उस पर भोजन नहीं दिया, यानी छह बजे भोजन नहीं दिया, आठ बजे भोजन दिया और दस बजे भोजन नहीं दिया। ऐसे ही क्रिया करते हुए उन्होंने कई हफ्ते तक किया। तो कुत्ते ने क्या समझ लिया कि यानी एक पर्टिकुलर बेल बजती है उसी पे मुझे भोजन मिलता है, और उसने उसी बेल पर ही लार का स्राव किया और जो दो बेल जो बजाते थे उस पे उन्होंने प्रतिक्रिया नहीं करी। यानी इसने विभेदन करना सीख लिया कि मुझे किस बेल पर भोजन मिल रहा है और किस बेल पर नहीं मिल रहा है। अब आते हैं हम एक्सटेंशन यानी विलोपन, यानी किसी क्रिया को विलोप कर देना यानी भूल जाने का, ठीक है। यानी वहां पे आ, क्या करते थे कि पहले जब छह बजे डॉग को खाना देते थे तो वो बेल नहीं बजाते थे, जब खाना दिया तो बेल नहीं बजाया, और जब बेल बजाया तो खाना नहीं दिया। ये चीज प्रयोग कई हफ्तों तक चला। तो कुत्ते ने क्या देखा कि बेल से तो कोई लेना देना है ही नहीं, यानी बेल बजने पे भोजन नहीं मिलता है, तो उसने बेल के प्रति अपनी प्रतिक्रिया करना बंद कर दिया।
ठीक है, फिर आते हैं हम स्पॉन्टेनियस रिकवरी यानी स्वतः पुनर्लाभन। ये प्रयोग करने के बाद कुछ समय बाद उन्होंने उसी कुत्ते पर फिर से दोबारा जब प्रयोग किया तो इन्होंने देखा कि जो क्रिया हमने पहले सिखाई थी, जैसे छह बजे बेल बज, बेल बजाते थे, खाना देते थे, आठ बजे खाना, यानी जो पहली सिचुएशन में हम लोग एक्विजिशन में किया था वही हमने स्पॉन्टेनियस रिकवरी में किया। लेकिन इस प्रयोग में इन्होंने कई हफ्ते तक किया तो जाके कुत्ते ने सीखा, लेकिन यहाँ पर कुछ एक दो दिन के प्रयास में ही कुत्ते ने फिर से वैसी ही प्रतिक्रिया करने लगी जो यहाँ पे कई हफ्तों बाद कर, करने लगी। इसको हम बोलते हैं स्वतः पुनः प्राप्ति, यानी कि कोई भी चीज लर्निंग करने के बाद उसको भूल जाने के बाद फिर से जब हम दोबारा प्रैक्टिस करते हैं तो वो चीजें हम पहले की अपेक्षा और जल्दी सीख जाते हैं और जल्दी हमें लर्न हो जाती है। इसको हम कहते हैं स्पॉन्टेनियस रिकवरी। अगर हम इसको लर्निंग के क्षेत्र में लें तो लर्निंग के क्षेत्र में अगर हम लेते हैं तो ये एक कर्म के रूप में लेते हैं, जैसे हम किसी को कुछ प्रतिक्रिया सिखा रहे हैं, सीखते सीखते एक स्थिति ऐसी आती है यानी मैक्सिमम लर्निंग प्लेटू हो जाता है, यानी कि ये मैक्सिमम लेवल हो जाता है उसके सीखने का, यहाँ तक जाके वहाँ का सीखना रुक जाता है। उसके बाद जब हमने उस प्रयोग को बंद कर दिया, कुछ दिन तक छोड़ दिया उस चीज़ को याद करने, तो वो चीज़ क्या होती है, हमें धीरे धीरे भूलने लगती है और ये धीरे धीरे जो हमारा कर्व होता है नीचे आने लगता है। लेकिन ये पूर्णतः जीरो पे कभी नहीं जाता, क्योंकि कुछ चीज़ें हमें हमेशा याद रहती हैं इसलिए। ठीक है, फिर अगर हम दोबारा से फिर उसी चीज को लर्न जब करना सीखते हैं तो जो ये बीच का समय होता है आप देखेंगे बहुत जल्दी रिकवर हो जाता है और हमें वो चीज़ बहुत जल्दी याद हो जाती है। तो ये जो बीच का गैपिंग होता है, ये समय अंतराल जो होता है, ये बहुत कम लगता है हमको उस चीज़ को दोबारा से याद करने में। तो लर्निंग के क्षेत्र में अगर देखें तो इस सिद्धांत को बहुत ज़्यादा उपयोगी माना गया कि स्टार्टिंग में जब सीखने की गति हम तेज तो रहती है, एक समय आता है मैक्सिमम लेवल तक सीखते हैं, फिर हम जब उसका प्रयोग करना छोड़ देते हैं तो धीरे-धीरे वो चीज़ें भूलने लगती हैं। फिर जब हम भूल जाते हैं, फिर से जब वो क्रिया हम दोबारा से जब रिपीट करते हैं, तो जब हम रिपीट करते हैं तो जो पहले में समय लगा उसकी अपेक्षा अभी का समय बहुत कम लगता है और वो चीज़ें हम जल्दी सीख जाते हैं। ठीक है, क्लियर है आप सबको यहाँ तक? यहाँ तक क्लियर होगा तो एक बार आगे आप लोग बताइए, तो फिर हम आगे बताते हैं कि इसका शिक्षा के क्षेत्र में क्या महत्व है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं कि इम्प्लीकेशन, यानी हर जो हम थ्योरी पढ़ते हैं उसका एजुकेशन में क्या इम्प्लीकेशन है, एजुकेशन में उसका क्या रोल है, इन थ्योरी को हम क्यों पढ़ते हैं। बेसिकली जो पेडागोजी हमारा सेक्शन होता है वो यहीं से होता है कि हम जो चीज़ें पढ़ रहे हैं उसका उपयोग क्या है, शिक्षा में जाके वो किस तरह से हमें रिलेट करता है, उसको हमें जानना है।
ठीक है। तो इस सिद्धांत के अनुसार प्राणी तभी सीखता है जब वह सक्रिय होता है, यानी जब तक वो एक्टिव नहीं होगा तब तक कोई चीज नहीं सीख पाएगा, यानी जब तक वो सीखना नहीं चाहेगा, कोई भी हो, आप अपने ऊपर भी देख सकते हैं, जब तक आप उस क्रिया को करना नहीं चाहेंगे, करना सीखना नहीं चाहेंगे, तब तक आपको वो चीज सिखाया नहीं जा सके। डॉग में देखा गया कि डॉग को भूखा रखा गया और उसको भूखा रखने पर ही उसने भोजन को किया। अगर वो पहले से ही पेट भरा रहता, उसका सब कुछ फिट रहता, तो वो उतनी प्रतिक्रिया नहीं करता जितनी कि उस समय किया था। ठीक है, अच्छी आदतों का निर्माण करना, यानी हम जब एक ही कोई अच्छी चीजें बच्चे के अंदर डेवलप करना चाहते हैं तो उस चीज को हम बार-बार रिपीट करते हैं। तो वो रिपीट जब करते हैं तो वो रिपीट करने से क्या होता है, बच्चे अच्छी आदतों का निर्माण करते हैं और जो बुरी आदतें होती हैं वो क्या होती हैं, छूटने लगती हैं, यानी आचरण और व्यवहार को बदलने में मदद करता है। फिर आता है हमारा मानसिक रूप से अस्थिर बच्चे, जो इस अनुबंधन से आसानी से सीखते हैं, जिनको सीखने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, कोई चीज़ को जल्दी अडॉप्ट नहीं कर पाते हैं, उनके लिए भी यह बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। क्लासेस में हर बच्चे एक कैटेगरी के नहीं होते हैं, एक लेवल के नहीं होते हैं, तो इन बच्चों को हम जितना ज़्यादा प्रयास करके सिखाएंगे ये बच्चे उतनी आसानी से उस चीज़ को सीख लेंगे। ठीक है, मेन रूप से इनका जो एंजाइटी, जो बच्चे किसी डर से या किसी चीज़ से भयभीत होते हैं, एंजाइटी के क्षेत्र में भी बहुत ज़्यादा ये यूजफुल है ये थ्योरी। तो खासकर डर के साथ मानसिक रोगियों का इलाज अधिक सफलतापूर्वक से किया जा सकता है। नेक्स्ट जो हम बात करते हैं कि यह सिद्धांत संबंध के सिद्धांत पर जोर देता है, यानी कोई भी चीज एक दूसरे से जब रिलेट होती है तो वो जो लर्निंग होता है वो बहुत अच्छी होती है। हर जैसे इनके सिद्धांत का नाम ही अनुबंधन है, यानी दो चीजें ऐसे एक साथ में रिलेट हो जिनका समय गैपिंग बहुत कम हो, वो जो कंडीशन बनता है वो एक दूसरे को रिलेट करता है और उस क्रिया को करने में हमें हेल्पफुल होता है। ठीक है, जिसका लक्ष्य बच्चों को शिक्षा देते समय बढ़ाया जाता है। यह सिद्धांत कार्रवाई की पुनरावृत्ति पर जोर देता है और एक शिक्षक को शिक्षण करते समय पुनरावृत्ति पर ध्यान देना चाहिए। ठीक है, बार बार जब कोई चीज रिपीट कराते हैं, शिक्षा में कराते हैं, तो उनकी पुनरावृत्ति पर ध्यान देना चाहिए। जो गलतियां हों उसमें भी हम सुधार कर सकते हैं, उसको और अभ्यास के द्वारा और अच्छा करा सकते हैं। सिद्धांत के अनुसार बच्चों में पत्र विन्यास और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा विकसित की जा सकती है। ठीक है, इस सिद्धांत के अनुसार अभ्यास पर अधिक जोर देने की आवश्यकता है, यानी जो चीज हम जितना अभ्यास करेंगे, जितने अभ्यास से सीखेंगे, वो चीजें हम उतने अच्छे से कर सकेंगे। गुड इवनिंग आप सभी को, गुड इवनिंग। चलिए फिर बात करते हैं हम आगे। अनुकूलित प्रतिक्रिया में शिक्षक का योग पर्यावरण बनाने में अधिक होता है। शिक्षक को बच्चे के लिए सजा और इनाम निर्धारित करना चाहिए, यानी वो किस तरह की प्रतिक्रिया करना चाहिए, क्या है।
उन सबको ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है। इनाम निर्धारण किया मतलब जैसा वो अच्छा प्रतिक्रिया कर रहा है तो उसके लिए इनाम दे, अगर गलत कर रहा है तो मतलब बेसिकली हम कह सकते हैं रीइंफोर्समेंट और पनिशमेंट के बेसिस पे हम चीज़ों को अच्छी तरीके से सिखा सकते हैं। इस सिद्धांत के माध्यम से बच्चों में अच्छे दृष्टिकोण विकसित किए जा सकते हैं। बच्चों के सामने आदर्श प्रस्तुत करके उन्हें अनुकूलन के साथ प्रतिक्रिया करने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। वे अच्छे दृष्टिकोण के साथ कई समस्याओं का समाधान प्रदान करते हैं। ठीक है आ, मतलब मेन जब हम किसी चीज़ को अच्छा चीज़ सिखाने चाहते हैं तो उसके सामने कुछ ऐसा प्रस्तुत करना चाहिए रीइंफोर्समेंट रखना चाहिए जिससे बच्चा क्या होता है अच्छे अच्छा दृष्टिकोण उसके अंदर डेवलप हो वो क्रियाओं को और अच्छी तरीके से कर आ, कर सके। एक बहुत अच्छा आपके लिए एग्जाम्पल इसके लिए कंडीशनिंग को जोड़ने के लिए अगर हम देखते हैं जनरली सभी लोगों ने देखा होगा घर में बच्चों को कि जब छोटे बच्चे होते हैं तो हम लोग छोटे थे चाहे अभी सुइयों से बहुत ज़्यादा छोटे बच्चे क्या होता है डरते हैं, सुई लगने से दर्द होता है। ये क्या हो गया? आ, सुई से जो क्रिया होती है ये स्वाभाविक है कि सुई लगेगा तो दर्द होगा, इसकी ये स्वाभाविक प्रतिक्रिया होती है। और ये सुई लगाता कौन है? डॉक्टर लगाता है। तो जब बच्चे छोटे होते हैं वो हॉस्पिटल में गए और डॉक्टर को देख के रोना शुरू कर देते हैं, यानी उनकी प्रतिक्रिया जो सुई के प्रति होने वाली होती है वो डॉक्टर के प्रति होने लगती है, यानी ये यहाँ पे जो डॉक्टर और सुई एक दूसरे से संबंधित हो जाते हैं और जो बच्चे की प्रतिक्रिया रोने वाली होती है वो डॉक्टर को देख के होने लगती है। यही वजह है कि जनरली जब बच्चे हॉस्पिटल में जाते हैं तो वो डॉक्टर्स को देख के रोने लगते हैं कि डॉक्टर अब मुझे सुई लगाएगा और सुई लगाने पे मुझे तो दर्द होगा। तो ये पूरा क्लासिकल कंडीशनिंग हो गया, यानी जो हमारी स्वाभाविक प्रतिक्रिया किसी चीज़ के साथ होने वाली थी वो उसके साथ कोई और उद्दीपक जुड़ जाए तो वो प्रतिक्रिया उसी के साथ होने लगती है। तो इन्होंने उद्दीपक को बहुत ज़्यादा क्रिया करने के लिए फोर्सली माना कि हमें उद्दीपक ऐसा होता है जो हमें किसी क्रिया को करने के लिए फोर्स करता है। ठीक है, क्लियर है आपको यहाँ सब? तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे आर एस थ्योरी। उनकी जो थ्योरी थी स्टिमुलस पे थी पावलोव की, कि स्टिमुलस जैसा रहता है जितना उत्तेजित होता है वैसी हमारी प्रतिक्रिया होती है। पर आर एस थ्योरी मेन प्रतिक्रिया पे ली जाती है, यानी जो क्रिया हो रही है उस पर डिपेंड करता है कि वो कैसे होगा। ठीक है, तो ऐसा थ्योरी जो दिया था बी एफ स्किनर जी ने दिया था। आज हम इसको और अच्छे से पढ़ेंगे। इनके सिद्धांत को क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत या ऑपरेंट कंडीशनल थ्योरी भी कहते हैं। तो इनका जो परीक्षण हुआ था ये 1938 में हुआ था। तो क्रिया प्रसूत सिद्धांत को क्या बोलते हैं? ऑपरेंट कंडीशनल थ्योरी या आरएस थ्योरी भी कहते हैं। इसके प्रतिपादक बी एफ स्किनर जी थे और इन्होंने इसका जो परीक्षण शुरुआत किया था वो कब किया था? 1938 में की थी। तो स्किनर जी का क्या मानना था? Believe that the best way to understand behaviour is look at the causes of action and its consequence. यानी कोई भी प्रतिक्रिया कराने के लिए हमारा क्या जो मेन वो होता है, रीइंफोर्समेंट को इन्होंने माना, यानी जो हमारा रीइंफोर्समेंट पॉजिटिव भी होगा और निगेटिव होगा, यानी किसी क्रिया को करने के प्रति उसको क्या आ, मिलता है प्राप्ति, यानी जो वो क्रिया करे उसके बदले में उसे कुछ ना कुछ पुनर्लाभ लाभ प्राप्त हो तो वो क्रिया ज़्यादा अच्छी तरीके से करेगा। Operant condition is a method of learning that occur through reward and punishment for behaviour, यानी वो जैसा व्यवहार करे उसके लिए रिवॉर्ड और पनिशमेंट को मुख्य माना। तो इन्होंने क्रिया के लिए सबसे ज़्यादा पुनर्बलन को इम्पोर्टेंट माना। चलिए फिर इनके सिद्धांत के कई नाम हैं जिसको हम जानते हैं। पहला इन्होंने जो सिद्धांत दिया था वो दिया था सक्रिय अनुबंधन, ठीक है, एक्टिव कंस्ट्रक्टिव, यानी एक जो रिस्पॉन्स होता है वो सक्रिय होता है। अभिक्रमित अनुदेशन का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ़ रिजर्व, ठीक है, नैमितिक या casual construction, principle of functional commitment यानी कार्यात्मक प्रतिबंध का सिद्धांत, प्रतिबद्धता का सिद्धांत। ये इनके सिद्धांत के अलग अलग नाम है। इनके सिद्धांत को एक इंस्ट्रूमेंट थ्योरी भी बोलते हैं। तो ये सब इनके सिद्धांत के नाम हैं। तो आगे बढ़ते हैं। तो इनका जो फेमस हुआ था, इन्होंने दो चीजों पे एक्सपेरिमेंट किया था, और जो एक्सपेरिमेंट किया था वो 1938 में किया था, और एक एक्सपेरिमेंट इन्होंने चूहे पे किया था और एक एक्सपेरिमेंट इन्होंने कबूतर के ऊपर किया था। तो इसके बारे में आ, मैं एक शॉर्ट में बता देती हूँ, आप सब लोगों ने इसको पढ़ा ही होगा। और जो इन्होंने बॉक्स बनाया था ये बहुत कुछ थॉर्नडाइक के बॉक्स की तरह ही थे, ठीक है। तो आ, लेकिन इन्होंने इसके साथ एक स्पीकर, एक साउंड को जोड़ दिया था और एक लाइट को जोड़ दिया था, और एक भूखे चूहे को उसमें रख दिया था और एक जाली की तरह रखा था जिससे वो सारी प्रतिक्रियाओं को ऑब्जर्व कर सके, देख सके। और एक लीवर बटन था जिसको दबाने से उस होल में भोजन आता था और जो भी उसमें रहेगा उसको भोजन प्राप्त हो जाएगा। तो उन्होंने जो लिया पहले वो क्या लिया, भोजन चूहे को लिया, और चूहा जो था वो भूखा था पहले से ही, और उसने उसको इस पिंजरे में बंद कर दिया। इसे स्किनर बॉक्स भी कहते हैं, ठीक है। तो इसके अपेक्ष उसके आधार पे इन्होंने क्या किया कि जब बॉक्स में चूहे को रख दिया तो वो चूहा काफी उछल कूद करने लगा, वो भूखा भी था तो काफी प्रतिक्रियाएँ की। इसी प्रतिक्रिया में उसका जो हाँ पैर है वो इस लाल बटन पे लग जाता है और वो दबते ही एक होल से कुछ दाने आ जाते हैं और वो उस दाने को खा लेता है। यानी उसकी एक होती है पॉजिटिव रेनफोर्समेंट मिला, एक पुनर्प्राप्ति जो होती है भोजन की उसे मिला, इसके उसने क्रिया जो करी उसके बदले में उसे भोजन मिला। तो यहाँ पे कुछ समय तक ऐसे कई हफ्तों तक प्रयास करने के बाद क्या होता है कि जब वो समझ जाता है कि मेरे इस तरह की क्रिया करने से पर्टिकुलर कुछ दबने से भोजन मिल रहा है, और कई हफ्तों तक जब कर लेता है वो, तो उसे पता चल जाता है कि ये लीवर दबाने से ये भोजन का बॉक्स खुल जाता है और इसमें भोजन आ जाता है। और एक स्थिति ऐसी आ जाती है जिसमें क्या होता है।
कि चूहा वो सीख जाता है भोजन प्राप्त करना। फिर इन्होंने एक इसी को रिपीट किया निगेटिव उसमें कि जब वो बटन दबाता था तो उसको इलेक्ट्रिक शॉक लगता था। तो ऐसा कई बार उन्होंने किया तो एक समय ऐसा आता था कि वो लीवर दबाना छोड़ देता है और फिर वो सीधे खड़ा रहता है। जब वो उस लीवर को दबाता है उसे करंट का झटका मिलता रहता था। तो ये होता है कि किसी क्रिया को सिखाने के लिए पॉजिटिव वो देना और किसी गलत आदत को छुड़ाने के लिए उस पर अगर ऐसा पनिशमेंट दिया जाए तो उस आदत, उस बिहेवियर को हम छुड़ा भी सकते हैं। तो इन्होंने जो रीइंफोर्समेंट को लिया था वो दो वे में लिया था। एक था कि रीइंफोर्समेंट इन्होंने प्लस और माइनस पॉजिटिव वे में लिया था और दूसरा क्या किया था कि पनिशमेंट में लिया था। पनिशमेंट अगर हम बात करें जो पॉजिटिव वे में इन्होंने लिया था कि अगर हम किसी क्रिया को सिखाने के लिए बच्चों में अच्छी आदत को डेवलप करने के लिए यानी अच्छे व्यवहार को सिखाने के लिए बच्चे को वो चीज़ देते हैं जो वो डिजायरेबल करता है, यानी जो वो चाहता है, यानी उस अच्छी क्रिया करने के बदले हमने उसको जो वो चाहता था वो उसको पुनर्बलन के रूप में दिया। ये होता है इसका पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट। ठीक है। फिर अगर हमने वही बात करें कि एक निगेटिव की बात करें कि पहले जैसे कुछ हम छीन लेते हैं बच्चे से कि तुम ऐसा काम करोगे तभी हम तुमको ये चीज देंगे, ये होता है आपका निगेटिव इंफोर्समेंट, यानी कुछ अच्छी चीज सिखाने के लिए। जैसे बच्चा आपका पढ़ रहा है, उसका कोई खिलौना ले लिया, उसका फेवरेट खिलौना ले लिया और बोला कि नहीं ये खिलौना तभी मिलेगा जब तुम मुझे ये याद करके सुनाओगे, तो बच्चा उस तब वो सीखता है, उसके बदले में वो खिलौना मिलता है। ये हमारा पॉजिटिव ही होता है, पर निगेटिव यानी पहले हमने छीन लिया, वो चीज़ सिखाया, फिर उसको दिया, तो ये हमारा हो गया पॉजिटिव, यानी कुछ अच्छा सिखाने के लिए बच्चे को किया। अब आते हैं हम पनिशमेंट वाले में। पनिशमेंट में क्या होता है, हम किसी किसी बुरे व्यवहार के लिए जब सिखाते हैं कि बुरा व्यवहार छोड़ने के लिए कुछ पनिशमेंट देते हैं तो वो हमारा पॉजिटिव में जाता है। यानी कि बुरे व्यवहार को रोकने के लिए जब हम उसे ऐसा कुछ रेनफोर्समेंट देते हैं, अनप्लीजेंट ऐसा कुछ करते हैं ताकि वो उस बुरे व्यवहार को छोड़ दे। यानी जैसे आपके स्कूल में कोई बच्चा पढ़ रहा है और किसी की कॉपी फाड़ दिया, तो एक टीचर और या बच्चा क्या करेगा, उसे जोर से थप्पड़ लगाए। ये एक स्वाभाविक क्रिया हो गई कि उसने ऐसा काम किया इसलिए उसको ऐसा पनिशमेंट मिला, फिर वो दोबारा ऐसा कार्य ना करे। इसके बदले में आपने कुछ और भी कर दिया कि हम तुम्हें एक्स्ट्रा वर्क देते थे, तुमने ऐसा गंदा हरकत किया, तो वो क्या हुआ, उस बिहेवियर में उसने पॉजिटिव वे में उसको पनिशमेंट दिया गया कि तुम ये गलत बिहेवियर छोड़ दो। दूसरा होता है removing something valuable for our desirable, यानी कुछ ऐसी चीजें वो जो चाहता है वो नहीं, वो ना देकर उसे उस प्रतिक्रिया को छुड़ाना होता है। ठीक है, जैसे आ, कोई बच्चा बहुत अच्छा प-, पढ़ नहीं रहा है, नहीं चाह रहा, और उससे वो चीजें छीन लेना कि जब तक तुम ये चीजें नहीं करोगे तब तक हम तुमको ये चीज नहीं देंगे। जैसे इस लड़की का डॉल है, इसकी फेवरेट डॉल है, इसे छीन ली गई और बोला गया जब तक तुम मुझे ये याद करके ये चीजें सिखा पूरा सही से नहीं सुनाओगे, नहीं बताओगे या गंदी बिहेवियर को इसको नहीं छोड़ोगे तब तक ये चीज तुमको नहीं मिलेगी। यानी वो इसको देना नहीं चाहता है, फिर भी उससे छीन लिया गया कि जब तक तुम ये व्यवहार करना नहीं सीख जाओगे तब तक तुमको ये नहीं मिलेगा। ये यहाँ पे हो गया इसका निगेटिव पनिशमेंट। यहाँ पे जो चीजें आपको निगेटिव पनिशमेंट की दी गई थी कुछ देर के लिए छोड़ी गई थी कि आप ऐसा काम कर लो फिर आपको ये दे दिया जाएगा। और यहाँ पे जो होता है यहाँ पे कुछ दिनों के लिए कर दिया जाता है कि बहुत दिनों तक जब तक तुम उसको सुधर नहीं जाते उस कार्य के लिए तब तक तुमको ये चीज जो तुम चाहते हो अभी तुमको नहीं मिलेगा। ये इनका मेन रीइंफोर्समेंट पे जो बात हुई थी वो यही किया था कि एक पॉजिटिव होता है और एक निगेटिव होता है। रीइंफोर्समेंट पॉजिटिव में देते हैं अच्छे व्यवहार को करने के लिए, और निगेटिव रीइंफोर्समेंट तब देते हैं उसके बुरे व्यवहार को त्यागने के लिए, यानी बुरे व्यवहार को छोड़ने के लिए यहाँ पर हम देते हैं। क्लियर है आप सबको यहाँ तक? एक बार क्लियर हो गया हो तो बताते भी चलिए ताकि फिर हम आगे बढ़े। यहाँ तक आप लोग को क्लियर हो गया हो, कोई डाउट ना हो तो फिर आगे बढ़े। एक बार आप लोग क्लियर भी कर दीजिए, यहाँ तक आप लोग को क्लियर हो गया है सारी। यहाँ तक जो आपको पावलोव जी के स्किनर जी की थ्योरी जो थी मेन, यहाँ तक समझने में कोई दिक्कत तो नहीं हुआ कि जो इनका थ्योरी था मेन रिस्पॉन्स पे लिया गया था स्किनर जी का, और इन्होंने जो मेन बात की थी इन्होंने पुनर् पुनर्बलन पर बात करी थी कि जितना अच्छा पुनर्बलन, जितना अच्छा रीइंफोर्समेंट मिलेगा वो चीजें उतनी अच्छी होगी। इन्होंने एक्चुअली थॉर्नडाइक जी के जो लास्ट था लॉ ऑफ इफेक्टिव, उस पर ही आगे कार्य कर रहा था कि किसी कार्य को करने से कितना संतोष प्राप्त होता है, जितना वो अच्छा प्राप्त होगा हम उस कार्य को और उतने अच्छे तरीके से करेंगे। उसी थ्योरी को इन्होंने आगे बढ़ाया कि हम किसी कार्य को करने के करने के बाद बच्चे को जितना अच्छा रीइंफोर्समेंट देंगे वो कार्य उतना अच्छे से करेगा, और उसके गलत बिहेवियर को भी छुड़ाने के लिए हम पनिशमेंट के रूप में वो चीजें देंगे तो वो गलत बिहेवियर का त्याग कर देगा, उसको छोड़ देगा। यहाँ तक क्लियर है आप सबको? तो आगे बढ़ते हैं कि क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत की क्या विशेषताएं थी। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि जो इनका सिद्धांत था वो बेसिकली पुनर्बलन पे आधारित था। इन्होंने पुनर् पुनर्बलन देकर उचित अनुक्रिया करवाई जा सकती है, यानी बच्चे को हम किसी कार्य को करने के लिए अच्छा अभिप्रेरित कर सकते हैं, अच्छा वो बना सकते हैं, तो उसके लिए हम उसको रीइंफोर्समेंट देके कर सकते हैं। जैसे कि छोटा बच्चा जब स्कूल जाने से पहले ही वो रोने लगता है तो कुछ समय आता है तो अ, बोलते हैं कि आप स्कूल जाओ आपको टॉफ़ी मिलेगी, ये मिलेगी, तो उसको पुनर्बलन देने से वो बच्चा एक्साइटेड हो जाता है, वो जाने के लिए उस चीज़ के लिए तैयार हो जाता है। और क्लास में कुछ अच्छा बच्चा सीखना हो, कुछ हम सिखा रहे हो अच्छा, उस समय अगर हम बोले कि तुम ये चीज़ अच्छा सीख सीख लिया, उसके बदले में हमने उसको अच्छा रीइंफोर्समेंट दिया, तो वो उस चीज़ से उसे संतोष प्राप्त हुआ, जो वो चाहता था उसे मिला, गुड, वेरी गुड। ये सब जो क्रियाएँ होती हैं हमारे शिक्षा में बहुत ज़्यादा उपयोगी होती हैं। जब आप एक शिक्षक होते हैं तो ये चीज़ें जब आप सिखाते हैं और ये वर्ड यूज करते हैं रीइंफोर्समेंट के तौर पे, तो वो जो लर्निंग होती है वो बहुत अच्छी हो जाती है और बच्चे और तेजी से और अच्छे तरीके से इसको सीखते हैं। फिर हम बात करते हैं इस सिद्धांत के अनुसार छात्र जो रहता है वो सदैव अनुक्रिया और पुनर्बल माध्यम पुनर्बलन के माध्यम से ज्ञान को अर्जित करता है। यानी जो अनुक्रिया वो करता है जैसा जैसा उसे अच्छा रीइंफोर्समेंट मिलता जाता है उस तरह से वो ज्ञान का अर्जन करने लगता है। फिर अगर हम बात करते हैं कि इस सिद्धांत के अनुसार जब छात्र स्वभाव से गलत अनुक्रिया करे तो उन्हें नकारात्मक पुनर्बलन देकर उस, जिससे उसे उचित मार्ग को प्रशस्त हो सके। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि बच्चे के गलत बिहेवियर को छुड़ाने के लिए हम उसको ऐसा कुछ पनिशमेंट दें, निगेटिव पनिशमेंट, जिससे वो उस तरह की क्रियाओं को करना छोड़ दे और एक सही रास्ते पर जाना शुरू कर दे। फिर यह यह छात्र अधिगम के मार्ग पर क्रिया करे तो उसी समय सकारात्मक पुनर्बलन देना चाहिए जिससे वह अधिगम करने हेतु उत्सुक एवं तत्पर रहे। यानी कि जो बच्चे ने कार्य किया उसको उसी समय तुरंत अगर हम उसे रीइंफोर्समेंट देते हैं तो वो क्रियाओं को और अच्छी तरीके से करेगा। ये नहीं कि आज किया तो हम कल दे परसों दे, तो वो क्रियाएँ करने के लिए उतना उत्सुक नहीं रहेगा। ठीक है, यहाँ तक आप लोग को समझने में कोई दिक्कत, कोई परेशानी? इनकी विशेषताओं के साथ मैंने इसका शिक्षक में क्या इसका उद्देश्य होता है उसको भी बताते चला कि एक शिक्षक हैं तो आप किन किन तरीकों से आप बच्चे को अच्छा सिखा सकते हैं, अच्छा बता सकते हैं। इन पुनर्बलन का यूज करके बच्चे को हम उसकी लर्निंग में अच्छी कर सकते हैं, उसको लर्निंग के लिए आगे बढ़ा सकते हैं, अच्छी चीजें सिखा सकते हैं। इन सब चीजों को हम अपने टीचिंग में यूज करते हैं, इसीलिए इस सिद्धांत को इतना इम्पोर्टेंट माना गया। स्किनर जी के सिद्धांत को पावलोव जी ने दिया, थॉर्नडाइक जी ने दिया। यानी बच्चों को हमें कैसे ट्रीट करना है, विद्यालय में कैसे ट्रीट करना है, कैसे उनकी लर्निंग को अच्छी बनानी है, इस सब के लिए करना चाहिए। किसका फिर से समझाने के लिए बोल रही हैं? दो वाला स्किनर जी का, ठीक है। स्किनर जी का सिद्धांत जो इन्होंने बेसिकली दिया था रीइंफोर्समेंट पे दिया था कि हम जितना किसी भी कार्य को अगर अच्छा सिखाना हो, जो चूहे वाला प्रयोग समझ में आ गया आपको कि जो उन्होंने चूहे को अच्छा बिहेवियर सिखाने के लिए करा, भोजन प्राप्त करने के लिए कि लाइट और उसके पे कराया था कि जैसे वो लीवर दबाता था एक ध्वनि आती थी।
और ध्वनि आने के बाद क्या होता था कि लाइट जलती थी और उसको भोजन प्राप्त हो जाता था लीवर दबाने पे। तो वो कई तरह की ऐसी क्रियाएँ करता था। फिर अचानक से उसका लीवर दब जाता था और उसे भोजन मिल जाता था। तो ये उसने एक तरीका सिखाया पॉजिटिव देकर, यानी जब वो लीवर को दबाता है उसे भोजन मिल जाता है, यानी ये पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट हुआ। अगर उसी क्रिया को हमें छुड़ाना हुआ तो फिर क्या करेंगे, इसके लिए उन्होंने दोबारा उस पर प्रयोग किया और वहां पे इलेक्ट्रिक ग्रिड जो देख रही है सो ये वाला क्रिया किया। तो चूहा को फिर जब उसमें बॉक्स में रखा गया तो वो जानता था कि लीवर दबाएंगे तो हमें भोजन मिल जाएगा, लेकिन इस बार क्या हुआ, जब वो लीवर दबाता था उसे करंट मिलता था। तो वो फिर इस प्रतिक्रिया को करना छोड़ दिया, यानी उसके बदले अब उसे रीइंफोर्समेंट, उसका अनाज नहीं मिलता था और उसने धीरे धीरे इस क्रिया को करना बंद कर दिया, यानी उसने लीवर के बटन को दबाना बंद कर दिया। तो मेन इनका फोकस जो था कि रीइंफोर्समेंट हमें जो आ, किसी कार्य को करने के प्रति दोबारा से कैसा रीइंफोर्समेंट मिल रहा है, जो पुनर्बलन हमें मिल रहा है वो कैसा मिल रहा है, वो उस क्रिया को करने को हमें और उत्सुक करेगा। इसका इन्होंने लिया पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट और निगेटिव इन्फोर्समेंट रीइंफोर्समेंट। जो पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट इन्होंने लिया कि बच्चा कोई अच्छा कार्य किया, आप जो उसको सिखाना चाहते हैं उसने उस चीज को सीख लिया, उसके बदले में आप उसको वो पुनर्बलन यानी गिफ्ट कहें या जो भी उस तरीके से बच्चे को सिखाना चाह रहे हैं, जो आप उसको देना चाह रहे हैं वो चीजें देना चाह रहे हैं जो बच्चा लेना चाहता है। आपने वो बच्चे ने उस क्रिया, वो क्रिया सीख लिया, आपने उसके बदले में वो क्रिया वो पुनर्बलन उसे दे दिया। जैसे एक बच्चा बोलता है कि मैं इस बार टेस्ट में बहुत अच्छे नंबर लाऊंगा तो आप मुझे ये वाला खिलौना दे देना, वो दे देना, जो वो चाहता था आपने उसको दे दिया। तो यहाँ पे जो हुआ हमारा पॉजिटिव वो हुआ। फिर एक हमारा इसी में आता है निगेटिव, यानी कि कोई चीज सिखाने के लिए पहले हम क्या करते हैं, जो उसकी चीज है उसको हमने उससे वापस ले लिया, यानी कि बच्चा दिन भर वो उस खिलौने से आपने दे दिया, वो खेलता रहा और उसने चीजों को पढ़ना छोड़ दिया। अब आपने क्या किया, उस खिलौने को उससे फिर से वापस लिया, बोला कि अब जब तक तुम मुझे ये सुनाओगे नहीं, ये बताओगे नहीं, तब तक मैं तुमको ये खिलौना नहीं दूंगा। इसलिए उसने पढ़ाई की और आपको सुना दिया, उसके बदले में आपने उसको खिलौना दे दिया। ये हो गया हमारा निगेटिव, यानी कुछ चीजें सिखाने के लिए हम उसे वो थोड़ी देर के लिए वो चीजें छीन रहे हैं। तो ये दो तरह का आ, हुआ, ये हमारा पॉजिटिव में गया कि कुछ अच्छी चीजें सिखाने के लिए हम रीइंफोर्समेंट कर रहे हैं, यानी उसके अंदर अच्छी चीजों को डेवलप करने के लिए हम उसको रीइंफोर्समेंट दे रहे हैं। दूसरा उन्होंने निगेटिव रीइंफोर्समेंट के लिए बात करी, जिसमें वो क्या है, गलत व्यवहार को छुड़ाने के लिए एक पनिशमेंट देना कि वो गलत बिहेवियर छोड़ दे। यानी कोई बच्चा क्लास में बहुत ज्यादा शरारती है, कॉपी फाड़ देता है, डस्टर कुछ लिखता है या किसी चोरी करता है, उसके बदले में आप उसको क्या करेंगे? उसके बदले में कोई ना कोई पनिशमेंट दिया जाएगा ताकि वो बिहेवियर दोबारा से ना करे। इसके लिए आप टीचर क्या हो सकता है, उसे बाहर खड़ा कर सकता है, मार सकता है, इस तरह की सजा दे सकता है या एक्स्ट्रा वर्क दे सकता है ताकि जो उसने क्लासरूम में ऐसी हरकत करी वो फिर से दोबारा ना करे। तो ये हमारा निगेटिव पनिशमेंट वाला हो गया, पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट कि पनिशमेंट दे के किसी गलत बिहेवियर को बंद कराना। दूसरा होता है कि जब बच्चे ने आपसे डॉल मांग लिया किसी कार्य को करने के लिए, बहुत अच्छे से कर लिया, ठीक है, अब वो दिन रात उस डॉल में ही खेल रहा है, बिजी हो गया वो, अब पढ़ाई लिखाई से उसका कोई नास्ता नहीं है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो बच्चा जो उसका डिजायरेबल चीज है, जो उसकी प्रिय चीज है, उसको छीन लिया, उससे छीन लिया। तो छीनने के बाद क्या हुआ कि जब, और ये यहाँ पे जो छीना कुछ दिनों तक के लिए छीन लिया कि मतलब अब तुम जब तक ये चीजें करना बंद नहीं करते, तुम ये गलत बिहेवियर करना बंद नहीं करते, तब तक हम तुमको ये खिलौना नहीं देंगे। तो ये हो गया हमारा पनिशमेंट, यानी कि पॉजिटिव और निगेटिव पनिशमेंट इस किसी गलत बिहेवियर को छुड़ाने के लिए। समझ में आ गया अनीता जी आपको? तो यहाँ पे जो बात वही करी कि पुनर्बलन देकर ही हम किसी को उचित कार्य करवा सकते हैं। अधिगम की प्रक्रिया में ये बहुत ही यूजफुल है कि हम बच्चे को जितना रीइंफोर्स करेंगे अच्छे अच्छे पॉजिटिव एक्टिविटीज करने के लिए, वो आ, उसके बदले में हम उसे पुनर्बलन देंगे तो वो चीजें वो और अच्छी तरीके से करेगा। फिर इन्होंने बोला कि इस सिद्धांत में सदैव अनुक्रिया पुनर्बलन के माध्यम से ज्ञान अर्जित किया जाता है, जो इन्होंने बोला, ठीक है। तो अनुक्रिया और पुनर्बलन के माध्यम से उसे ज्ञान का अर्जन हो गया। फिर है स्वभाव गलत अनुक्रियाओं को छुड़ाने के लिए, जो मैंने आपको पनिशमेंट वाला बताया कि उसके गलत बिहेवियर को छुड़ाने के लिए जो हम उसके साथ पुनर्बलन देते हैं वो चीजें होती हैं नकारात्मक पुनर्बलन। फिर है ये यही छात्र अधिगम के मार्ग क्रिया करे तो उसी समय सकारात्मक, यानी कोई जब वो क्रिया कर रहा है उसी के समय तुरंत सकारात्मक पुनर्बलन दे तो वो और उत्सुक और तत्पर होकर उस कार्य को करेगा। ठीक है, आई होप आप लोग को पूरा समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर किसी को कोई डाउट? चलिए, अभी यहाँ तक आप लोग को कोई डाउट नहीं है?
इसीलिए मैंने वो पिक्चर को लिया कि हम बच्चे को किस तरीके से सिखाते हैं, पॉजिटिव और निगेटिव रीइंफोर्समेंट देकर हम बच्चे को किस तरह से करते हैं। चलिए, आप लोग को यहाँ तक कोई डाउट नहीं है तो आज की क्लास हम यहीं समाप्त करते हैं। कल हम लर्निंग थ्योरी में ही आगे पढ़ेंगे, जो हमारे अन्य क्षेत्र में, संज्ञानात्मक क्षेत्र में कार्य किए गए, ये व्यवहारवाद वाले थे। तो इन तीन लोग की थ्योरी मेन इंपॉर्टेंट थी आपको बताना, तो वो तीनों थ्योरी मैंने करा दी है। और नेक्स्ट जो कल से हम क्लासेस करेंगे वो हम संज्ञानात्मक थ्योरी जो उसमें संचारात्मक क्षेत्र से को छोड़ के दूसरे क्षेत्र में, आधुनिक क्षेत्र में जो कार्य किया गया उनको हम डिटेल में पढ़ेंगे। उसके अंदर जो आते हैं मेन आपके, उनको हम जानेंगे। Thank you Anita ji. तो यहाँ तक आई होप आप लोग को कोई कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा और मैं कोशिश करूँगी कि आप लोग को कल की क्लास और अच्छी हो और मैं और अच्छे से क्लियर कर सकूँ। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर कल मिलते हैं आप लोगों से। और जो लोग अभी तक मेरे क्लास को ज्वाइन नहीं किए हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं इस चैनल को, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और लाइक नहीं किया, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक भी करिए और शेयर भी करिए ताकि और लोग भी इसका फ़ायदा ले सके। और ज़्यादा ज्वाइन करने के लिए अगर जो क्लासेस फ्री चल रही हैं नेट की, इन सबों के लिए आप fillerform पे जा सकते हैं, ठीक है। चलिए, और notes की जिनके रिक्वायरमेंट है, जो notes के लिए चाहते हैं वो इस नंबर पे कॉल करें। और मैं भी अपने notes तैयार कर रही हूँ, जैसे मेरे पूरे notes तैयार हो जाएंगे आ, मैं आपको दूंगी। इसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल पे जाना पड़ेगा और नंबर पे जाना पड़ेगा, ठीक है। नहीं, आज की क्लास मेरी यहीं पे ख़त्म हो गई है। कल मैं नेक्स्ट फिर से आपके लिए लर्निंग से ही रिलेटेड दूसरा टॉपिक लेकर आऊँगी, जो कल दूसरा फील्ड है उसको पढ़ेंगे। तो आज के लिए thank you, thank you so much watching me. और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक भी करना।